नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत करते हैं एक बार फिर से हम एक अपनी नई वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में हम पंजाब ईटीटी 2022-24 सेशन के जो थर्ड काउंसलिंग है या जो थर्ड मेरिट लिस्ट है वो आएगी या नहीं आएगी या कब तक आएगी, तो उसके बारे में अपडेट लेके आए हैं। तो अगर आप हमारे चैनल में पहली बार विजिट करें तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, जिससे और भी कोई नई अपडेट आएगी वो आप तक पहुंचती रहेगी। तो चलिए आज की इस वीडियो को मैं शुरू करता हूँ। तो पंजाब ETT Admission 2022-24 सेशन के लिए जो टू काउंसलिंग है वो तकरीबन ख़त्म हो चुकी हैं, जो क्लासेस हैं वो भी शुरू हो चुकी हैं, बट अभी भी काफ़ी सारे जो कैंडिडेट्स हैं वो वेटिंग में है। तो जो स्टूडेंट्स वेटिंग लिस्ट में है उसके लिए जो वैकेंट सीट रह गई हैं उसके लिए जो थर्ड काउंसलिंग है उसके बारे में अपडेट ये है कि जो थर्ड काउंसलिंग है वो होगी। तो बट अभी वहाँ पर अपडेशन चल रही है, तो जैसे ही जो वैकेंट सीट है वो कंसोलिडेशन ख़त्म हो जाएगी तो थर्ड काउंसलिंग का जो शेड्यूल है वो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर अपडेट कर दिया जाएगा, अपलोड कर दिया जाएगा। तो जो थर्ड लिस्ट है, जो थर्ड मेरिट लिस्ट होगी वो जो स्टूडेंट्स रह चुके हैं अब उनकी लिस्ट आएगी या फिर जो मेरिट लिस्ट है वो डाउन जाएगी, तो इसके बारे में अभी तक कंफर्म नहीं है। तो जब थर्ड थर्ड काउंसलिंग का जो शेड्यूल है वो जारी होगा तो उसमें ही क्लियर होगा कि जो थर्ड मेरिट लिस्ट है वो किस तरह से आएगी, क्या स्टूडेंट्स की जो मेरिट है वो डाउन जाएगी या फिर जो वेटिंग वाले स्टूडेंट हैं उनको मौका दिया जाएगा। तो फ़िलहाल जब भी जो थर्ड मेरिट लिस्ट के बारे में हमें कोई और कंफर्मेशन मिलती है या कोई और, और अपडेशन मिलेगी तो हम आपको ज़रूर बताएंगे। बट अभी फ़िलहाल जो सीटें हैं वो वैकेंट सीटें हैं उनको कंसोलिडेट किया जा रहा है या फिर अपडेशन चल रही है। तो उम्मीद है कि जनवरी के जो लास्ट वीक तक जो है थर्ड काउंसलिंग का शेड्यूल है वो जारी हो सकता है। तो इसके अलावा
तो मैंने अपनी पिछली वीडियोस में भी जैसे बताया था कि जो अदर कैटेगरी की सीट्स हैं जैसे फ्रीडम फाइटर है, एक्स सर्विसमैन, फिजिकली हैंडीकैप या फिर E W S economical weaker section की जो पोस्टें हैं वो अभी भी काफ़ी सारी जो डाइट्स हैं वहाँ पर वैकेंट है। तो अभी जो general S C B C category की जो सीट्स है, अगर कोई सीट छोड़ देता है या फिर आ, कोई सीट ज्वाइन नहीं करता है तो वो सीटें भी वैकेंट हो सकती हैं। तो अभी ये भी कंफर्म नहीं है कि क्या जो अदर कैटेगरी की जो सीट्स हैं वो क्या जो general S C B C seats में मर्ज होंगी या नहीं होगी। तो इसके लिए जो अपडेशन है वो चल रही है। तो जैसे ही हमें कोई फाइनल अपडेट पता चलेगी काउंसलिंग के बारे में तो मैं भी लगातार जो डाइट्स हैं या फिर चंडीगढ़ S C R T office है वहाँ से कांटेक्ट करता रहता हूँ आपके लिए। तो अभी जो अपडेट मिल रही है तो यही है कि जल्द ही जो थर्ड काउंसलिंग है वो हो जाएगी, बट अभी अपडेशन चल रही है तो इनकी तरफ से जो जो भी शेड्यूल होगा वो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी कर दिया जाएगा। इसके अलावा हमें जब भी कोई अपडेट पता चलेगी तो हम आपको एक वीडियो के ज़रिए भी ज़रूर अपडेट करवा देंगे। तो अभी जो क्लासेस चल रही हैं तो वहाँ पर काफ़ी सारे जो स्टूडेंट्स हैं वो दूर स्टेशन होने के कारण वहाँ पर उनको कुछ स्टूडेंट्स हैं जैसे मैसेज करते हैं कि काफ़ी प्रॉब्लम आ रही है या कुछ परेशानी का भी सामना करना पड़ता है उनको। तो जल्द ही जो माइग्रेशन का प्रोसेस है वो भी शुरू हो जाएगा, तो वो माइग्रेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो उसके बारे में भी जब अपडेट पता चलेगी तो वो भी हम आपको ज़रूर बताएंगे। तो फ़िलहाल आज की इस वीडियो में यही अपडेट है। तो कोशिश करता हूँ कि जब भी मुझे कोई कंफर्म या ऑथेंटिकेट अपडेट मिले तो मैं आपके साथ शेयर करूं। तो जैसे ही हमें कोई फाइनल या ऑथेंटिकेट अपडेट मिलेगी तो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगा। तो इसी तरह की और अपडेट्स जानकारी लेने के लिए बने रहिएगा हमारे साथ। मिलते हैं किसी नेक्स्ट जानकारी वाली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।